आत्मनिर्भरता और स्वावलंबन को लेकर पूरा देश पहल करते दिख रहा है। इसी के तहत केंद्र सरकार कई ऐसी महत्वाकांक्षी योजनाएं लगातार चला रही हैं, जिससे लोगों को रोजगार सृजन कराया जा सके। कई लोग सरकारी योजनाओं से जुड़कर आत्मनिर्भर बनने का प्रयास में लगे हैं, तो कई लोग स्वावलंबन को लेकर पहल करते नजर आते हैं। इसी के तहत राजधानी RANCHI के ग्रामीण क्षेत्र नगडी में गन्ना व्यवसाय से कई परिवार जुड़े हुए हैं, जो खुद गन्ना का खेती करते हैं, उसे गन्ना रस बेचने के माध्यम से अपना स्वरोजगार चलाकर अपने और अपने परिवार का जीविकोपार्जन करने में लगे हैं। इस व्यवसाय से जुड़े एक व्यक्ति ने बताया कि खुद से गन्ना का उत्पादन करते हैं और उसका रस निकालकर हम उसे उचित मूल्य पर बिक्री करते हैं और इससे प्रतिदिन की कमाई एक से डेढ़ हजार की हो जाती है।
करीब एक साल से कर रहे हैं। गन्ना अपना खेती लगाते हैं, खरीदबो करते हैं। के पहले खेती बाड़ी करते थे, लेबर नहीं मिलने के चलते उसको छोड़ दिए हैं और इसको शुरू किए हैं। हो जाता है और खेती बाड़ी थोड़ा मोड़ा धान से खेती करते हैं। नहीं, इसी में सब बेचते हैं। वही पाँच सौ, सात सौ, एक हज़ार। गर्मी में तो थोड़ा ज़्यादा होता है।
वहीं एक अन्य का कहना है कि हमारे पास राह चलते राहगीर गन्ना का रस पीने आते हैं और काफी शुद्धता के साथ हम गन्ना का रस बेचते हैं। गन्ना रस बेचने की शुरुआत हम उचित मुनाफा मिलने के कारण से शुरू किया।
यहाँ पर ताजा गन्ना जूस का मिलता है। ताजा नेचुरल प्योर अपना खेत से। हाँ क्या बिक्री ज़्यादा है यहाँ प्योर नेचुरल मिलता है गन्ना का जूस। बिना बर्फ़ बिना पानी वाला। दिन भर में हज़ार पंद्रह सौ ये हो गया दो साल। ये अपना खेत से लाते हैं काट के ताज़ा गन्ना। यहाँ पर बीस रुपया रेट में मिलता है। इसलिए ज़्यादा ग्राहक यहाँ खड़ा होते हैं। वो भी बिना बर्फ़ वाला शुद्ध प्योर गन्ना जूस।
वहीं एक अन्य गन्ना व्यवसायी का मानना है कि इस व्यवसाय से जुड़ने पर स्वरोजगार का अच्छा सृजन हुआ है और हमारा जीविकोपार्जन भी बेहतर हुआ है।
यही एक साल से यहाँ पर बिक्री ज़्यादा होती है। ज़्यादातर रोड चलने वाला लोग आता है। नया नया अपना खेत में है। सालों भर बेचते हैं, बस एक आध महीना बरसात में गैप रहता है। मैं खेती एक ही बार अभी होगा सो साल भर चलेगा। हाँ साल भर चलेगा। अपना काटते जाते हैं। कोई फिक्स नहीं रहता है, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपया ऐसे होता है। एक रोड वाला ग्राहक है, कहाँ रुका, कहाँ नहीं रुका। जूस बेचने के पहले खड़ा कतारी बिक रहा था गन्ना। उसके बाद लाया आदमी, देखा कि जूस में आज ज़्यादा है तो फिर जूस मशीन मंगाया। वैसे चल रहा है। हाँ इसी से चलता है और कुछ बहुत खेती बाड़ी होता है। यही सब चल रहा है।